हम प्रतिदिन नए नए VASHIKARAN टोटका लेकर आते रहते हैं और पूरा कोशिश करते हैं कि आप सभी का प्यार आपको मिल जाए। और हमें खुशी प्राप्त होती है कि आप लोग कमेंट करते हैं कि गुरुजी आपके VASHIKARAN टोटका से, आपकी मदद से हमारा प्यार मुझको मिल गया। बहुत अच्छा लगता है हमें। आइए बताते हैं, आज मैं आप सभी को बताऊंगा कि एक नींबू और एक फूल से किसी भी स्त्री के दिल में अपने लिए मोहब्बत कैसे भर सकते हैं, कैसे उसको अपने प्यार में बेचैन कर सकते हैं, कैसे अपने प्यार में दीवानी बना सकते हैं, ताकि वह खुद चलकर आपके पास आए, आपके पीछे पीछे घूमना शुरू कर दे, आपसे मिलने के लिए तड़पने लगे, आपसे बात करने के लिए बेचैन हो जाए। मैं आप सभी को बता दूं कि इसमें किसी प्रकार की मंत्र की ज़रूरत नहीं है, ना ही माला की ज़रूरत है। घर बैठे करना है, उस स्त्री के सामने, उस स्त्री के पास आपको जाने की ज़रूरत भी नहीं है। घर बैठे करना है, वह खुद ब खुद आपकी दीवानी हो जाएगी। जैसे ही घर बैठे इस नींबू का VASHIKARAN टोटका आप कीजिएगा, वो स्त्री आपके प्यार में बेचैन हो जाएगी, आपसे मिलने के लिए बेचैन हो जाएगी, आपसे बात करने के लिए तड़पने लगेगी, आपके बिना नहीं रह पाएगी। बहुत ही शक्तिशाली अचूक ये VASHIKARAN टोटका है। अब तक इस VASHIKARAN टोटका से लाखों लोगों का काम हो चुका है। यदि आप VASHIKARAN करके थक चुके हैं तो आप इस VASHIKARAN टोटका का प्रयोग जरूर कीजिएगा, पल भर में आपका प्यार आपको मिल जाएगा। यदि आप अपने रूठे हुए प्यार को मनाना चाहते हैं या मनचाहे प्यार से शादी करना चाहते हैं तो आप एक नींबू लीजिएगा, एक फूल लीजिएगा और घर बैठे इस VASHIKARAN टोटका को कर दीजिएगा। करना क्या है, कैसे करना है ताकि वो स्त्री आपके प्यार में बेचैन हो जाए, आइए बताते हैं। किसी भी लड़का को, किसी भी लड़की को अपने प्यार में बेचैन करना हो तो आप इस VASHIKARAN टोटका का प्रयोग जरूर कीजिएगा। आइए बताते हैं। उसके पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि हम जितने भी बनाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। देखिएगा, एक नींबू लीजिएगा सबसे पहले। एक नींबू लेने के बाद में आपको क्या करना है, अपने घर में जहाँ पे आप सोते हैं उस कमरे में आपको बैठना है पूरब दिशा की ओर घूम करके। काले स्याही से आपको नींबू के ऊपर आपको क्या करना है, एक लकीर देना है और उसके बाद में उस स्त्री का नाम लिखें जिसको अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं, या उस पुरुष का नाम लिखें जिसको अपने प्यार में दीवाना बनाना चाहते हैं। मान लीजिए कि आप किसी लड़की को अपने प्यार में बेचैन करना चाहते हैं, वो रूठ गई, उसको मनाना चाहते हैं, उससे शादी करना चाहते हैं, तो आप उसका नाम यहाँ पे लिखिएगा, नाम, ठीक है ना। यहाँ पे क्या करेंगे, नाम लिख देंगे। ठीक, इसको पलट करके यहाँ पे पीछे में आपको क्या करना है, अपना नाम लिखना है। क्या करना है, अपना नाम लिखना है। नाम और ठीक पीछे नाम, स्त्री का नाम, पुरुष का नाम। उसके बाद में जो ऊपर का जो भाग होता है इस पे आपको क्या करना है, प्लस का चिन्ह इस प्रकार से बनाना है और जो नीचे का जो भाग है यहाँ पे आपको इस प्रकार से स्वास्तिक बना देना है। ध्यान से देखिए, बहुत फायदे की बात है आप सभी के लिए, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे स्वास्तिक बना दीजिए। स्वास्तिक बनाने के बाद में आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा, बस आपका काम हो जाएगा, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप एक फूल लीजिएगा, ये जटा वाला फूल है, यही फूल आपको लेना है, दूसरा फूल नहीं लेना है, ठीक है। फूल लेने के बाद में आपको क्या करना है, इसको दोनों को आपस में इस प्रकार से सटा लेना है। सटाने के बाद में आपको क्या करना है, ध्यान से देखिएगा, थोड़ी सी मात्रा में आपको क्या करना है, लाल चंदन आपको लेकर के स्त्री के जहाँ पे आप नाम लिखे हैं उस पर लाल चंदन को इस प्रकार से रख देंगे। लाल चंदन को रखने के बाद में आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा, आप उस स्त्री का नाम इक्यावन बार लेकर इस पर फूंक मार दीजिएगा। फूंक मारने के बाद में आपको क्या करना है, ध्यान से देखिएगा, ये जो फूल है किसी भी बहते हुए पानी में उस स्त्री का नाम लेकर के बहा दीजिएगा। ये जो नींबू है अपने ही घर में बीच आंगन में मिट्टी को कून करके दबा दीजिएगा या अपने घर के पीछे वाले हिस्से में मिट्टी को कून करके दबा दीजिएगा। चमत्कार देखिएगा, वो आपके प्यार में बेचैन होना शुरू कर देगी, आपके बिना नहीं रह पाएगी। प्यार रूठ गया है, मनाना है या किसी भी लड़का लड़की को अपने प्यार में दीवाना बनाना है तो आप इस VASHIKARAN टोटका का प्रयोग जरूर कीजिएगा। देखिएगा, ये बहुत ही पावरफुल है और पल भर में आपके प्यार से आपको मिला देगा। और यदि आपको समझने में जहाँ भी दिक्कत हुआ तो नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा, हम आपकी मदद करेंगे। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि हम जितने भी वीडियो आएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा।